प्रिय दर्शकों नमस्कार, एक बार फिर से उपस्थित हूं आप सबके सामने विश्लेषण जन्म कुंडली का इस कार्यक्रम के अंतर्गत। आज जो कुंडली आपके सामने लेकर के आया हूं, ये कुंडली आई है गुड़गांव हरियाणा से। शुरू करते हैं आज का कार्यक्रम, कहीं नहीं जाना है। अब मैंने रविवार के कार्यक्रम के लिए जो आप लोगों को कल सुबह मिला था उसमें पांच लोगों की कुंडलियां देखी थी। जिन लोगों ने अपनी कुंडली देख ली है, मतलब कल का कार्यक्रम अपनी कुंडली का उसमें देख लिया है, तो वो जरूर ही आ, एक बार लिख दें कि हाँ मैंने कार्यक्रम देख लिया है। आइए विषय पे लेके आता हूं। कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि, माघ माह, उत्तरायण और अनुराधा नक्षत्र। अनुराधा नक्षत्र के जन्मे लोगों में बड़ी ही प्रैक्टिकलिज्म होने के साथ साथ व्यवहारिकता बड़ी अद्भुत होती है। ये होते बड़े अच्छे हैं। अनुराधा नक्षत्र में जन्मे जातक कभी भी अपने जीवन में दुख नहीं देखते, या ये कह सकते हैं कि उनका जीवन निरंतर रूप से गतिमान रहता है, गतिशील रहता है। ये मैनेजमेंट बहुत अच्छा करते हैं, ये ज्ञानी बड़े अच्छे होते हैं, सुंदर होते हैं, माता पिता की सेवा करने वाले होते हैं। और एक इनकी कुंडली में बड़ा अच्छा योग लगा है कि चतुर्थ भाव के स्वामी दशम स्थान में बैठे हैं बुध, और दशम स्थान के स्वामी चतुर्थ स्थान में बैठे हैं। शास्त्र कहता है धन धान्य समायुक्ते युक्तो धर्मे प्रीतिश्च जायते, है ना। धन धान्य समायुक्ते धर्मे प्रीतिश्च जायते। चतुर्थ स्थान का अधिपति अगर दशम स्थान में बैठा हो तो ये व्यक्ति को धनवान, धार्मिक, प्रीति, माता और पिता की सेवा करने वाला, उनकी आज्ञा का पालन करने वाला और बेहतरीन जीवन जीने वाला सुखी इंसान बना देते हैं। और ये तो और भी अच्छी बात हो जाएगी कि ये दोनों ही केंद्र के स्वामी आपस में एक दूसरे के स्थान का परिवर्तन कर रहे हैं। मतलब चतुर्थ स्थान के अधिपति बुध जो दशम में बैठ गए, दशम स्थान के अधिपति गुरु जो चतुर्थ में बैठ गए। तो अगर परस्पर दो शत्रु ग्रह आपस में स्थान का परिवर्तन कर लेते हैं तो ये महान मित्र हो जाते हैं। और जब दो महान मित्र आपस में परिवर्तन कर लेते हैं तब तो वो महानतम हो जाते हैं, है ना। यहां पे बात आई कि व्यक्ति गीता जी के दूसरे अध्याय में आपको ये श्लोक नंबर है छत्तीसवां, उसका अर्थ आपको मिल जाएगा, या छत्तीसवें सैंतीसवें से लेकर के चालीसवें तक का, जहां भगवान ने बात कही कि धर्म को लेकर के, कर्म को लेकर के आपकी मति बुद्धि कैसी है, आप उसमें योग स्वरूप योग जोड़ते हैं या फिर उसमें आ, अपनी प्रवृत्ति जोड़ते हैं। तो यहां पे दशम स्थान का स्वामी जब जन्म कुंडली के चतुर्थ स्थान से संबंध बनाएगा तो व्यक्ति चुपचाप अपना काम करने वाला होता है, वो फल की चिंता प्रायः कम करता है, या ऐसा कह सकते हैं कि वो सिद्धांतों के आधार पर कर्म करने वाला होता है। ये बहुत अच्छी बात है इस कुंडली में। अनुराधा नक्षत्र, ये वस्तुतः नक्षत्र शनि का है और मैंने इस पे बहुत पहले भी कार्यक्रम बनाया था। अभी थोड़े दिन पहले अभी नक्षत्र वाली सीरीज जो चल रही है उसमें अनुराधा नक्षत्र पे बात होने वाली है। तो उसमें मैंने बात कही कि अनुराधा नक्षत्र को जब चंद्रमा पकड़ लेते हैं, मतलब जब चंद्रमा का संचरण अनुराधा नक्षत्र में होता है, तो उस चंद्रमा को इस नक्षत्र का कोई भी दोष नहीं लगता है। अनुराधा नक्षत्र में जन्मे जातकों को बड़ा ही मतिमान, बुद्धिमान, ज्ञानी और सुखी माना गया है। उनकी परवरिश में किसी भी प्रकार की कोई कंपटीशन नहीं होती है, मतलब वो स्वच्छंद राजसिक सुखों के साथ अपना जीवन बिताता है और माता और पिता की आज्ञा का संपूर्णतया न्यायपूर्वक पालन करने वाला भी होता है। बहुत गहराई से समझिएगा। ओम मित्राय नमः, इस मंत्र का जप जातक को सदैव करते रहना चाहिए, क्योंकि इसके जो अधिपति स्वामी देवता हैं वो अधिमित्र नाम के देवता हैं, है ना। अनुराधा नक्षत्र के जो स्वामी देवता हैं वो अधिमित्र नाम के देवता हैं और इनकी ही उपासना जातक को सदैव करनी चाहिए। तो उनके लिए मंत्र स्वरूप क्या बनाया गया? ओम मित्राय नमः। इस मंत्र का जप करने से व्यक्ति के जीवन में परेशानियां, चाहे स्वास्थ्य से संबंधित हो, अब जैसे अनुराधा नक्षत्र वाले जो लोग होते हैं उनको वैसे तो स्वास्थ्य में संबंधित कोई समस्या नहीं होती, पर फिर भी उनको ताप संताप की बीमारी बीमारी होती रहती है, स्वास्थ्य में गर्माहट थोड़ी सी बनी रहती है। एक बात और होती है कि इनमें मन कभी-कभी विकल सा होता रहता है या निगेटिविटी प्राप्त होती रहती है। वैसे बहुत ज्यादा नहीं, ये सामान्य है, पर फिर भी एक छोटी बात है जो मैंने बता दी। अपने घर को गुलाब के पुष्प से सजा करके रखना चाहिए और गुलाब के पुष्प की पुष्प, गुलाब का जो पौधा होता है उसका जड़ अपने गले में धारण करना चाहिए। शनिदेव की पूजा करनी चाहिए। हनुमान चालीसा का नित्य प्रतिदिन बार पाठ आवश्यक रूप से करना चाहिए। शनिवार के दिन पीपल के वृक्ष के पास जाकर के सरसों तेल का दीपक आवश्यक रूप से जलाना चाहिए। सरसों तेल का दान करना चाहिए।
चांदी का दान करना चाहिए, स्वर्ण का दान करना चाहिए। अगर किसी भी प्रकार की समस्या हो रही है तो उससे निजात पाने के लिए आप ये काम कर सकते हैं। क्लियर है? आगे बढ़ के बताऊंगा। इनका जन्म होता है गुरुवार को, और गुरुवार मतलब वार के अधिपति देवगुरु बृहस्पति और आपकी कुंडली में चतुर्थ भाव में बैठे हैं और राहु और केतु के संपर्क में हैं। इस वजह से थोड़ी सी संशय तो जरूर बनेगी और बनाएंगे ही, लेकिन एक बड़ी अद्भुत बात है कि कम से कम गुरु केतु के साथ बैठे हैं जो शुभ ग्रहों की श्रेणी में आते हैं और कम से कम उनका शुभ प्रभाव जातक को दिखाएगा। हालांकि वहां पे गुरु वक्री हैं और केतु उनतीस डिग्री के हैं, तो इन दोनों ग्रहों का जो प्रभाव होगा वो लगभग साठ प्रतिशत तक सिंह राशि का मिलेगा। वस्तुतः केतु देव अब मतलब वो कन्या में हैं तो सिंह में जाएंगे, उनतीस डिग्री तैंतीस कला के हैं। थोड़े ही दिनों में इनका राशि परिवर्तन हो जाने वाला था इनके जन्म के समय पे, तो केतु अब सिंह राशि की तरफ जाएंगे और देवगुरु बृहस्पति वक्री हैं और तेईस डिग्री के हैं, तो ये भी कहीं ना कहीं साठ प्रतिशत परिणाम जन्म कुंडली के सिंह राशि का देंगे। और इस आधार पर व्यक्ति जो होगा वो धनवान होगा, सुखी होगा, थोड़ा आलस्य भी यहां पे देखने को मिल जाता है और भाग्य में थोड़े से गतिरोध भी मिलते हैं। हालांकि उतना भाग्यशाली व्यक्ति है जितने से इनके भाग्य का काम चल जाए या जीवन का काम चल जाए, इसमें कोई संशय नाम की चीज नहीं है। हर्षण योग में और ब्राह्मण वर्ण और देवगण के जन्मे होने के कारण व्यक्ति हर्षित है, खुश है, प्रसन्न है, चरित्रवान है, गंभीर है, न्यायप्रिय है, तकनीक को समझने वाला है, भगवत भक्त है। चरित्रवान होने के साथ साथ इस कुंडली में चातुस्सार नामक राजयोग लगा है। शनि लग्न में योग कारक ग्रह, बुध केंद्र में चतुर्थेश और गुरु केंद्र में सप्तमेश दशमेश होकर के और मंगल लाभेश होकर के लग्न को देख रहे हैं, तो व्यक्ति की महत्वाकांक्षा बड़ी बढ़ी रहेगी और वो निश्चित रूप से अपने पति और पत्नी के जो संबंध होते हैं उसको भरी भली भांति पूरा करने वाला होता है। यहां व्यक्ति पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र में मंगल बैठे हैं, जिसका प्रभाव व्यक्ति को अपनी पत्नी के ऊपर खर्च करने वाला भी बना देते हैं। यहां ये एक बात और भी अच्छी हो जाती है कि जब बुध के साथ राहु बैठ जाएंगे तो वहां बुध उनतीस तीन डिग्री के और राहु उनतीस डिग्री तैंतीस कला के बैठे हैं। इस वजह से वहां पे जड़त्व दोष जैसी कोई बात नहीं होगी, वहां बहुत ही सामान्य सा एक संबंध बना हुआ है। लेकिन फिर भी राहु का संबंध कुंभ राशि की तरफ आएगा, बुध जो है वो अभी मीन राशि में रहेंगे, मतलब क्योंकि तीन डिग्री के हैं तो अभी पूरा उनको सत्ताईस अंश भोगना है। मतलब राहु और बुध का जो संबंध बन रहा है वो बहुत जल्दी ही खत्म होने वाला है। इस हिसाब से वहां पे जड़त्व दोष जैसी कोई बात नहीं होगी। हाँ, लेकिन एक निगेटिव पक्ष ये जरूर रहेगा कि व्यक्ति को जहां दिमाग लगाना चाहिए कई बार वो वहां दिमाग नहीं लगाता है। जन्म कुंडली का नवा भाव, उस पे जहां से मैनेजमेंट की बात की जाती है, उच्च शिक्षा की बात की जाती है, जहां आपकी बात कई लोगों के द्वारा मानी जाती है, जहां आप कई लोगों को आदेश देते हैं, उस भाव में ही अगर सूर्य बैठे हों तो ये पक्ष और भी ज्यादा बलवान, बलशाली हो जाता है। उच्चाभिलाषी शुक्र, याद रखिए, कोई भी ग्रह जो अपने उच्च की राशि की तरफ बढ़ रहा हो और उच्च की राशि की तरफ बढ़ने के साथ साथ पंचमेश होकर के नवम में बैठा है, विषम संख्या की राशि में बैठे हैं, इस वजह से ये जन्म कुंडली के बारहवें भाव का फल करेंगे। लेकिन चूँकि शुक्र दो भावों के स्वामी होते हैं, इस वजह से स्वतंत्र होकर के वो पंचम भाव के साथ साथ नवम भाव का फल करेंगे और यहाँ व्यक्ति धार्मिक, सहिष्णु, बुद्धिमान, मंत्र जापक, माता पिता की सेवा करने वाला, पर कम्युनिकेशन में थोड़ी सी कमजोरी होती है, वो व्यक्ति बहुत अच्छे तरीके से कम्युनिकेट नहीं कर पाता है। तो मतलब मूलतः हमें यही बात ध्यान रखनी है कि हमारा कम्युनिकेशन कभी भी खराब ना हो या हमारी उच्च शिक्षा में किसी भी प्रकार की कोई बाधा ना हो। पारिवारिक माहौल के कारण हमारी उच्च शिक्षा में बाधाएँ आ सकती हैं। यहाँ मैं आपसे अब कुछ महत्वपूर्ण बातों पर चर्चा करूँगा। सबसे ज्यादा हमें अपने व्यक्तित्व पे काम करने की आवश्यकता है, जो कभी भी कठोर ना हो, निर्दयी ना हो। हालाँकि ऐसा है नहीं, पर फिर भी हमें उस पर विचार करना होगा। दूसरा, आपके पास धन सदैव आएगा, बस दूसरों को देने से पहले बहुत सावधान होना होगा। धन में ऋण वगैरह के भी योग लगे हैं तो व्यक्ति ऋण के साथ भी आगे बढ़ता रहेगा, ऐसी कोई गहरी आ, बात नहीं है। इसके साथ साथ हमें मेहनत करने पे और भी ज्यादा दिमाग लगाना है, क्योंकि तृतीय भाव के स्वामी नवम भाव में बैठ करके आपके छोटे बड़े भाई बहनों का सुख भी दे रहे हैं, आपका कम्युनिकेशन भी बेहतर बना रहे हैं, पर हमें उसमें और भी ज्यादा ठीक रखने की आवश्यकता है, क्योंकि उस सूर्य के साथ शतभिखा नक्षत्र के राहु भी जुड़े हुए हैं। इस वजह से कई बार हमारा पराक्रम, हमारा जो आत्मविश्वास है, वो थोड़ी कमजोरी को प्राप्त कर जाता है। इसके साथ साथ हमें जिस विषय पे और भी ज्यादा विचार करने की आवश्यकता है, कई बार हम ये भ्रम में हो जाते हैं कि हमें जन्मस्थान से दूर जाना है या जन्मस्थान के निकट ही रह करके काम करना है, तो आप अपने जन्मस्थान के निकट भी रह करके काम कर सकते हैं। धन कमाने के लिए वैसे आपकी कुंडली के हिसाब से उत्तर और पूर्व की दिशाएँ बहुत अच्छी रहेंगी। उच्च शिक्षा के लिए उत्तर दिशा भी बहुत अच्छी है और दक्षिण पूर्व की दिशा भी बहुत अच्छी है। मतलब हमें कहीं पे जाने की कोई आवश्यकता नहीं है, अगर हमारे आसपास ही हमारे मन मुताबिक पढ़ाई हमको मिल रही है तो बिल्कुल हमें कर लेना चाहिए। इस कुंडली में एजुकेशन पे काम करना है, कृतज्ञता बनाने के लिए काम करना है। हम कैसे दूसरों के लिए कृतज्ञ हैं, जिन्होंने हमारे लिए कुछ किया है हम उनके लिए क्या कर सकते हैं, हमारे देश के प्रति हमारी भावनाएँ कैसी हैं, माता पिता का प्रेम हमें कितना मिल रहा है, हम दूसरों को प्रेम कितना दे रहे हैं, इस विषय पे बहुत गंभीरता से विचार करना होगा, क्योंकि इस कुंडली में पंचम भाव उच्चाभिलाषी तो जरूर है, पर कहीं ना कहीं अस्त है, इस वजह से हमें उस पर ध्यान देने की आवश्यकता होगी। मेरे कहने का सीधा अर्थ है कि हमें विवेकवान होना है, मतिमान होना है, बुद्धिमान भी होना है और लोगों को प्रेम देने के साथ साथ प्राप्त करना है, तो उसे कैसे प्राप्त करना है इस बात पे चिंतन करने की आवश्यकता है। क्योंकि आप नए वर्ग के हैं, 2005 के हैं, तो कई बार कुंडली की बातें आपको शायद समझ में ना आए, जैसे मैं ग्रहों के अगर हिसाब से कहूं तो। इस वजह से मैं आपके लेवल पे आकर के आपकी बात समझाना चाहता हूं कि आपकी कुंडली में आपके जन्म के समय पे आकाश मंडल के ऐसे ग्रह यहां बैठ करके इस तरीके का परिणाम आपके जीवन को प्रभावित कर रहे थे और परिणाम दे रहे थे, तो हमें कहां पे सबसे ज्यादा फोकस करना है, अपने बुद्धि को कहां लगाना है, बार बार चीजों को पढ़ना है, एनालिटिकल व्यू रखना है, अपने आप को समाज में विवेकी कैसे बनाना है, इस बात पे हमें चिंतन करना होगा। और ये सारी चीजें आएंगी आपके रेगुलर मेहनत से, अच्छे ग्रंथों के अध्ययन से, किताबों के अध्ययन से, अच्छे लेखकों को पढ़ने से। इसके साथ अगर मैं बात करूं तो आपकी कुंडली में कई बार आप ये भी प्रश्न करेंगे कि मुझे व्यापार करना चाहिए या नौकरी करनी चाहिए, पर आपकी कुंडली में नौकरी से ज्यादा आपका व्यापार बहुत अच्छा है। आप अगर चाहें तो प्राइवेट नौकरी, तो इस कुंडली में सामान्यतया मैं प्राइवेट नौकरी ही देख रहा हूं, पर व्यापार भी इस कुंडली में कोई नुकसानदायक नहीं, मतलब आप दोनों ही क्षेत्र में सफल हो सकते हैं, पर सबसे ज्यादा आपकी कुंडली में व्यापार से ज्यादा, नौकरी से ज्यादा व्यापार के योग बने हैं। हालांकि इस कुंडली में साहस, बल, पराक्रम, धैर्य और उत्साह, इसकी कमी नहीं है, क्योंकि षष्ठम स्थान में चंद्रमा बैठे हैं और छठवें स्थान के अधिपति मंगल मित्र की राशि में बैठ करके लग्न को देख रहे हैं। इस कुंडली में केंद्र में शनि, मंगल, राहु, केतु भी हैं और गुरु और बुध भी हैं, मतलब दो शुभ ग्रह केंद्र में हैं और सारे के सारे पापग्रह केंद्र में हैं। इस हिसाब से पापग्रह का केंद्र में होना थोड़ा अतिरिक्त उनके पापग्रहों को मतलब बल मिल जाता है, हालांकि वो तटस्थ हो जाते हैं, पर फिर भी केंद्र में पापग्रह का होना कई बार हमें मेहनत करने पे बल लगाना पड़ता है या मेहनत हमें करनी पड़ती है। इस हिसाब से अगर मैं कहूं तो आपको मेहनत करनी है और बेहतर मेहनत करनी है, क्योंकि आपकी कुंडली के लग्न में शनि बैठे हैं, भाग्य भाव के स्वामी होकर के बैठे हैं, मिथुन लग्न की कुंडली के लिए अष्टम भाव के भी अधिपति हो जाते हैं। इस वजह से हमें बहुत ही स्थिरता के साथ, गंभीरता के साथ अपने मन बुद्धि चित्त को स्थिर करके और प्रैक्टिकलिज्म के साथ कैसे एनालिटिकल व्यू रखना है, सबको संतुलित बनाते हुए कैसे धर्म का, अध्यात्म का, चिंतन का, सामाजिकता का, इन सब का कैसे समावेश अपने जीवन में करना है, इसको बना के रखने की आवश्यकता, क्योंकि इन सभी चीजों में कमजोरी कभी-कभी देखी जा सकती है। इसके अतिरिक्त अगर मैं आगे बढ़ के बात करूं तो आपका रिसर्च बहुत अच्छा है, आप बहुत अच्छा पढ़ते हैं, बहुत अच्छा कंसंट्रेशन है, पर इसमें एक कमजोरी होगी जिस पे आप थोड़ी सी जो है वो काम कर सकते हैं कि हम कई बार वो चीजें पढ़ रहे होते हैं जिसकी आवश्यकता वस्तुतः हमें नहीं है, तो इस बात पे ध्यान रखिएगा। इसके साथ साथ आपकी कुंडली का भाग्य बल थोड़ा कमजोर है, वो कंफ्यूज है, उसको ठीक करने की आवश्यकता है, क्योंकि भाग्य का कारक गुरु राहु और केतु के संपर्क में, उस पर किसी शुभ ग्रह की कोई दृष्टि नहीं, और भाग्य भाव के ठीक आगे बुध राहु हैं जो कि थोड़े कमजोर से दिख रहे हैं, बुध नीच के जो हैं तो वो घुलट करके परिणाम दे रहे हैं, मतलब एक ही बार में डायरेक्ट उनका व्यू हमें नहीं मिल रहा है, मतलब हमें थोड़ा वहां पे संतुलन बनाना होगा। अपने आप को चरित्रवान बनाइए, बहुत ज्यादा हमें सुंदर चीजों के पीछे भाग करके अपने चरित्र को खराब नहीं करना है, उसे कंफ्यूज नहीं करना है और जिस किसी के भी साथ हो आ, अपने प्रभावों को बेहतर बनाने के लिए व्यवहार को कहें या फिर अपने व्यू को कहें, जो आपका दृष्टिकोण है वो बिल्कुल ही उदार रखें या फिर स्पष्ट उदार, स्पष्ट नेचर का रहें। इसमें कोई कंफ्यूजन न रखें कि मैं ये भी चाहता हूं, ये भी चाहता हूं, ऐसा नहीं होना चाहिए। एक ही रहे पर उसके बारे में आप बिल्कुल ही स्पष्ट नेचर रखें। जैसे किसी भी विषय के बारे में जब आपसे कोई बात की जाए तो आप उसके बारे में दोनों राय न रखिए, कोई एक राय रखिए। आपकी कुंडली में जो मैं, मैं एक एक भावों पे चर्चा कर रहा हूं, तो इसके आधार पे अगर मैं दशम स्थान की चर्चा कर रहा हूं तो आपको अभी काम अपने करियर पे करने की आवश्यकता है। वस्तुतः एक बात और कह दूं तो इस कुंडली का करियर ब्राइट है, इसमें कोई संशय वाली बात नहीं है और ये मैं दावे से कह सकता हूं। इसके अतिरिक्त आपकी कुंडली में बलवान ग्रहों के मामले में शनिदेव सबसे ज्यादा बलवान है, क्योंकि लग्न में शनि, नवांश में शनि और दशमांशा में भी शनि लग्न में ही बैठे हैं और वो हर जगह बहुत अच्छे बैठे हैं, कहीं पे भी उनको कोई कंपटीशन नहीं मिल रहा है। इस हिसाब से आपकी कुंडली का शनिदेव जो आपकी कुंडली के भाग्येश हैं वो बहुत ही बलवान होकर बैठे हैं। इस दशा काल में व्यक्ति उच्च शिक्षा को प्राप्त करता है और आगे आने वाली 2027 के मार्च के बाद व्यक्ति का करियर बहुत ही बेहतर ग्रोथ करने वाला है, बेहतरीन, मतलब जिसको आप कह सकते हैं केतु में सूर्य का अंतर, केतु में चंद्रमा का, केतु में मंगल। आ, हाँ, 2028 के जुलाई के बाद जब केतु में राहु आएंगे तो थोड़ा बहुत मन चित्त परेशान रहेगा। फिर उसके बाद जैसे शनि आ जाएंगे, गुरु आ जाएंगे, तो गुरु और शनि की दशाओं में फिर ये काम करने लगेगा। मतलब हमें हमारी कुंडली में अच्छाई दिख रही है और ये अच्छाई प्राप्त हो रही है 2027 के मार्च के बाद। आप निश्चित रूप से इस कुंडली में जज, वकील वगैरह जन बनने का कोई योग नहीं है, पर मैनेजमेंट करने के बहुत अच्छे योग हैं और उस क्षेत्र में सफलता के कई योग बने हैं, जिसमें दशम स्थान में बुध का प्रभाव, नवम स्थान में शुक्र और सूर्य का प्रभाव, दशमांशा कुंडली में एकादशवें भाव के अधिपति का एकादशवें भाव में बुध के साथ बैठना और दशमांशा कुंडली में नवम भाव के स्वामी शुक्र का स्वग्रही होना। इस वजह से उच्च शिक्षा बहुत अच्छी है। अच्छी कंपनी में व्यक्ति को प्लेसमेंट मिल जाती है। अगर वो कल को चाहे तो स्वयं का रोजगार आवश्यक रूप से प्राप्त कर सकता है। प्राप्त करने की बात अगर चली है तो मैं आपको बता दूं कि आप जीवन में वो सब कुछ प्राप्त कर लेंगे, भवन, भूमि, वाहन, अपनी महत्वाकांक्षाओं की पूर्ति जिसको आपको आवश्यकता जीवन में पड़ने वाली है या जो आप इच्छा रखते हैं। इस हिसाब से आपकी कुंडली बहुत अच्छी है। विदेश जाने की कोई आवश्यकता आपको नहीं है, निश्चिंत होकर के काम करिए। अब आपको मैं आपकी कुंडली का दशमांशा बता दूं तो लग्न में लग्नेश केतु के संपर्क में बैठे हैं, इस वजह से कारोबार में थोड़ा बहुत विलंब होता है, वो परिवार के कारण, कई बार पिता के कारण होता है।
चंद्रमा यहाँ नीच के बैठे हैं, चंद्रमा यहाँ नीच के बैठे हैं और चंद्रमा यहाँ नीच के बैठे हैं। इस हिसाब से आपकी कुंडली में प्रत्यक्षतया दो ग्रह तो वर्गोत्तम हो गए, शनि भाव से वर्गोत्तम और चंद्रमा राशि से वर्गोत्तम। बुध जन्म कुंडली में दशम में और सूर्य यहाँ दशम में, सूर्य यहाँ जन्म कुंडली में भाग्य में बैठे हैं, यहाँ गुरु केंद्र में, ये कुंडली चरित्रवान है। सूर्य यहाँ भी केंद्र में और गुरु यहाँ तीसरे में बैठे हैं, जहाँ पे व्यक्ति प्रेम करता है और कई बार अपने से बड़ी उम्र की महिलाओं के साथ भी प्रेम करते हुए देखा जाता है। हालांकि उसके योगों में थोड़ी कमजोरी ही होगी। हालांकि नवांश कुंडली के सप्तम भाव को शुभ कर्तरी लगने के कारण शुक्र और चंद्रमा का व्यक्ति विवाह का संपूर्ण सुख भोगता है और उसे ससुराल से मोटी रकम भी मिलती है। ना भी मिले तो कोई बात नहीं, पर ससुराल से उसके संबंध बहुत अच्छे होते हैं। कुंभ राशि कुंभ लग्न, वृश्चिक राशि वृश्चिक लग्न, कर्क राशि कर्क लग्न और पूरब की दिशा विवाह के लिए सर्वोत्तम होगा। शुभ अंक आपकी कुंडली के लिए चार रहेगा। नक्षत्र पुनर्वसु, अनुराधा, रेवती, पुष्य, श्रवण और मृगशिरा, ये नक्षत्र किसी भी काम को करने के लिए बहुत अच्छे रहेंगे। धन कमाने के लिए मैंने कहा है उत्तर पूर्व की दिशा। इस कुंडली में विवाह पूरब दिशा में हो जाए तो बहुत अच्छा है। अभी 2032 के अगस्त तक आपको बजरंग बली की पूजा करनी चाहिए। साथ ही साथ गणेश जी के मंत्रों का जप, ओम मित्राय नमः भी मैंने कहा है, वो भी जप सकते हैं। और साथ ही साथ गणेश संकटनाशक स्तोत्र और गणपति अथर्वशीर्ष का पाठ माता और पिता को अपने बच्चों की प्रगति के लिए शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि का व्रत करना चाहिए। ग्रंथों में आप गीता जी के पांचवें अध्याय का पाठ नियमित रूप से सुन सकते हैं या पढ़ सकते हैं, अगर हो सके तो हिंदी में भी। कोई भी शुभ काम करना हो आपकी कुंडली में शनि और शुक्र की दशा का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। शुक्र की दशा इस कुंडली में बहुत अच्छी जाएगी, मंगल की दशा भी इस कुंडली में अच्छी जाएगी। कमजोर होने के बावजूद इस कुंडली में मंगल की दशा में व्यक्ति को कई बार परेशानी होगी, लेकिन ठीक ठाक जाएगी, वो कम से कम उसके इच्छाओं की पूर्ति करवा देंगे। इसके साथ साथ इस कुंडली में शुक्र के साथ बुध और शनि की दशा अच्छी जाएगी। देवगुरु बृहस्पति की दशा में माता का सुख और भवन भूमि वाहन आदि का सुख प्राप्त होता है। नवांश कुंडली में लग्न में शनि का भाग्येश होकर के बैठना, और मैं एक हजार प्रतिशत दावे से कह सकता हूं, ये वर्गोत्तम लग्न की वर्गोत्तम कुंडली है, ये सौ प्रतिशत से भी ज्यादा सफल होगी और पक्की सफल होगी। इसमें एक जरा भी पूरब से पश्चिम वाली बात होगी, असफल कुंडली नहीं है, ये बहुत अच्छी कुंडली है। कुछ इसी तरीके से आज के इस कार्यक्रम का समापन करते हैं। कोई भी शुभ काम करना हो आप शनि की दशा और गुरु की दशा का इस्तेमाल कर सकते हैं। तीर्थ क्षेत्र से संबंधित कोई काम करना हो तो यह दशा ठीक रहेगी। संतान, विवाह, करियर और उच्च शिक्षा से संबंधित अगर कोई भी काम करना हो तो आप शुक्र की दशा का इस्तेमाल कर सकते हैं। धन, ऋण और धन का लेन देन, व्यापार और अपनी दिनचर्या, इससे संबंधित अगर कोई भी काम करना हो तो चंद्रमा और मंगल की दशा का इस्तेमाल कर सकते हैं। इतना ही नहीं, आपकी कुंडली में अपने यात्रा, अपनी ट्रांसफर आदि को लेकर के अगर कोई काम करना हो तो केतु और शनि की दशा का इस्तेमाल आप कर सकते हैं।
विवाह आदि के योग आपकी कुंडली में 2027 के बाद ही बनेंगे। हालांकि बहुत अच्छा योग तो आपकी कुंडली में विवाह आदि का 2027 के अगस्त के बाद ही बनेगा, अभी तो विवाह वगैरह का कोई योग नहीं है। बड़े छोटे भाई बहनों से और पत्नी से आपके योग बहुत अच्छे बनेंगे। सप्तम भाव पे शनि मंगल का प्रभाव है, इस वजह से कुंडली मिला करके करिएगा। आपकी कुंडली मंगलिक वगैरह नहीं है, क्योंकि सप्तम भाव में मंगल भले बैठे हैं पर केंद्र में गुरु और शनि हैं, इस वजह से मंगल दोष भी भंग हो जाएगा। हालांकि कुछ हद तक अगर विवाह मिला करके किया जाए तो ज्यादा बढ़िया रहेगा, क्योंकि आपकी कुंडली में चंद्रमा नीच के बैठे हैं और सप्तम भाव के ठीक पीछे बैठे हैं, इस वजह से चंद्रमा से ठीक दूसरे घर में मंगल ये व्यक्ति को धनवान बनाते हैं। चंद्रमा से चौथे घर में सूर्य और शुक्र व्यक्ति को भ्रमित रखते हैं, पर पत्नी सुंदर मिलती है। चंद्रमा से पांचवें घर में बुध व्यक्ति मतिमान, बुद्धिमान, ज्ञानी, सुखी और श्रेष्ठ बनता है। चंद्रमा से पांचवें घर में राहु व्यक्ति को घर में कलह का वातावरण देते हैं, घर में कोई ना कोई मानसिक परेशानी रहती है। चंद्रमा से आठवें घर में शनि आयु संपन्न और रोगी बनाते हैं। चंद्रमा से एकादशवें घर में गुरु व्यक्ति को सुखी, दाम्पत्य का सुख प्राप्त करने वाला, अनुभवी और सांसारिक भोगों का भोग करने वाला बना देते हैं। नवांश कुंडली भी मिथुन लग्न के अधिपति का द्वितीय भाव में जाना और द्वितीय भाव के अधिपति का स्वतः वहीं बैठ जाना, ये बहुत अच्छी कुंडली का निर्माण कर देते हैं, इसमें कोई संशय नहीं है। ग्रह बल के आधार पे अभी आपकी कुंडली का सबसे अच्छा समय 2027 के बाद आएगा, जहां आपकी नौकरी, आपकी प्रतिष्ठा और आपकी समाज में प्रतिष्ठा का प्रभाव बढ़ने वाला है। तब तक के लिए अगर रत्न वगैरह कुछ पहनना होगा तो आप सदैव ही इस कुंडली के लिए अगर चाहें तो शनि का रत्न पहन सकते हैं। पहले आरंभ में नीली पहनिएगा, बाद में चल करके आप नीलम भी धारण कर सकते हैं। इसे सोने में भी पहना जा सकता है, दाहिने हाथ की मध्यमा उंगली में। तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार।